नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube channel sonamsgardeningpassion पर। तो आज मैं आपके लिए बहुत ही अच्छा fertilizer लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही आसानी से बन जाता है और आपके पौधों को फूलों से भर देगा। जी बिल्कुल, जैसा कि आप देख रहे हैं ये सूखी हुई gajar है और इस सूखी हुई gajar को अक्सर हम क्या करते हैं कि फेंक देते हैं, पर आपको ऐसा बिल्कुल नहीं करना है। आज के बाद अगर ये vedio आप एंड तक देखते हैं तो आज के बाद ऐसी गलती आप दोबारा नहीं करेंगे। ये जो gajar है इसकी उप-, इसका उपयोग करके मैं एक ऐसा fertilizer बनाने वाली हूँ जिसका उपयोग अगर आप अपने पौधों में महीने में एक बार भी करते हैं तो आपका पौधा जो है बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेगा। जी हाँ, बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेगा कि आप खुद यकीन नहीं कर पाएंगे। ये gajar में वैसे भी बहुत सारी न्यूट्रिशन वैल्यू होती है जो कि हम जैसे ह्यूमन बॉडी के लिए भी ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही हेल्दी है। तो सोचिए अगर हम अपने प्लांट पर इसका उपयोग करेंगे तो हमारे प्लांट कितने हेल्दी होंगे। जैसा कि आप देख रहे हैं ये मेरा पीस लिली का पौधा है, बहुत ही हेल्दी, बहुत ही हरा भरा। अभी भी ये ग्रो बैग में ही लगा हुआ है, फिर भी ये बहुत ही हेल्दी है। तो इन सूखी हुई gajar को आप बिल्कुल भी ना फेंकने की गलती करिए। इससे आप एक बहुत ही दमदार fertilizer बनाकर अपने plants को की ग्रोथ को बढ़ा सकते हैं। तो करना क्या है आपको, इस सूखी हुई gajar को थोड़ा सा हल्का सा आपको ऊपर से छील लेना है, जैसा कि मैंने छील लिया है। देखिए जैसा कि छीला हुआ आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद हमें कट कर लेना है पीसेस में और एक मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसे ग्राइंड कर लेना है इन सूखी हुई गाजरों को। देखिए ये मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब देखिए बहुत ही जो है बारीक पेस्ट आपको नहीं बनाना है। बारीक पेस्ट अगर आप बना देंगे तो ये थोड़ी सी आपको प्रॉब्लम करेगा। इसको थोड़ा सा दरदरा ही पीसना है, पानी बिल्कुल भी ना डालिए। अब आपको करना क्या है, एक लीटर पानी ले लेना है और इसके अंदर इस gajar को क्या करना है, डाल देना है। gajar में अच्छी मात्रा में हमें मैग्नीशियम, आयरन, पोटेशियम, सोडियम और कार्बोहाइड्रेट मिल जाता है, जो कि ह्यूमन, ह्यूमन बॉडी के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। उसी प्रकार ये plants के लिए भी बहुत ही बेनिफिशियल है। इसमें जो पोटेशियम मिलता है और सोडियम मिलता है वो हमारे जो प्लांट की जड़ें हैं उनको बहुत ही हेल्दी बनाता है और साथ ही साथ उसमें फ्लावरिंग करने में हमारी मदद करता है। अक्सर हम प्लांट तो खरीद कर लाते हैं नर्सरी से, पर हम जो है कुछ दिनों के बाद देखते हैं हमारा प्लांट जो है मर जाता है या फिर उसमें फ्लावरिंग बंद हो जाती है। तो अगर आप इसका उपयोग करते हैं हर महीने में एक बार तो ये आपको बहुत ही फ़ायदा देने वाला है। अब आपको करना क्या है, इस बॉटल में भरने के बाद आपको एक दिन के लिए इसे ऐसे ही बंद करके छोड़ देना है और दूसरे दिन जब आप देखेंगे तो इसके सारे जो न्यूट्रिशन वैल्यू है वो इस पानी में मिक्स हो चुके हैं। जितने भी न्यूट्रिशन वैल्यू मैंने आपको बताए वो सारे इस पानी में अब घुल चुके हैं। घुलने के बाद आपको डायरेक्ट इसे नहीं डालना है क्योंकि इसके अंदर अभी भी gajar के कुछ अवशेष हैं, तो आप अगर डायरेक्ट डालेंगे तो ये आपके प्लांट में फंगस लगने का डर रहेगा। आपको क्या करना है, इसे छान लेना है ताकि जो भी हार्ड पार्टिकल्स हो वो निकल जाए। इस तरह से क्या करना है कि हमें छान कर एक कप में ले लेना है। अब आप इसे छानने के बाद आसानी से अपने प्लांट में दे सकते हैं। इसमें कोई भी आपको झंझट नहीं करना है, डायरेक्ट अपने प्लांट में दे दीजिए और यह आपके प्लांट को कोई भी नुकसान नहीं करेगा और बहुत ही अच्छी ग्रोथ करेगा। मैं अक्सर ये सब जो organicfertilizer बनाती हूँ वो अपने प्लांट को मैं यही सब organicfertilizer से हेल्दी रखती हूँ। देखिए जैसा कि मैं कर रही हूँ, ये इस तरह से जो है हम अपने प्लांट में इसको डायरेक्ट डाल देंगे और आपके प्लांट आप कुछ ही दिन में देखेंगे फ्लावर से भर जाएंगे। और साथ ही साथ आप इसे इंडोर, आउटडोर, वेजिटेबल, फ्रूट्स या फिर किसी भी plants में आप इसका उपयोग कर सकते हैं। कोई भी हार्म आपके प्लांट को नहीं पहुंचाता है। और अगर आप स्प्रे करना चाहते हैं तो थोड़ी सी एक चुटकी हल्दी डाल लीजिए इसमें और उसके बाद आप इसे स्प्रे बॉटल में भरकर अपने plants पर स्प्रे कर दीजिए। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरे plants बहुत ही हेल्दी हैं और फ्लावरिंग कर रहे हैं। तो आप भी इसी तरह कर सकते हैं और अपने फ्लावर के प्लांट में ढेर सारे फूल और अपने फलों के प्लांट में फल पा सकते हैं। देखिए मेरे गेंदे का प्लांट है, इस पर भी मैं स्प्रे कर रही हूँ और अक्सर मैं organicfertilizer का ही उपयोग करके अपने प्लांट को इतना हेल्दी बनाकर रखती हूँ। तो आप भी इसे तुरंत बनाइए, सूखी हुई gajar को फेंकिए नहीं। अगर आपको vedio पसंद आए तो कमेंट जरूर करिए। vedio देखने के लिए धन्यवाद।